अध्याय साथ भगवत ज्यान श्री भगवान ने कहा ए प्रथा पुत्र अब सुनो कि तुम किस तरह मेरी भावना से पून होकर और मन को मुझ में आसक्त करके युगा भ्यास करते हुए मुझे पून तया संशरहित जान सकते हो अब मैं तुम से पून्डूप से व्यवहारिक तथा दिव्य जान कहूंगा इसे जान लेने पर तुम्हे जानने के लिए और कुछ विशेश नहीं रहेगा कई हजार मनुष्य में से कोई एक सिद्धी के लिए प्रत्न शीर होता है और इस तरह सिद्धी प्राप्त करने वालों में सिद्रला ही कोई एक मुझे वास्तम में जान पाता है प्रत्वी, जल, पढ़नी, वायू, आकाश, मन, बुद्धी, तता अहंकार याठ प्रकार से विभक्त मेरी अपरा प्रकृतियां है ए महाबाहु अर्जुन, इनके तरिक्त मेरी एक अन्य पराशक्ती है जो उन जीवों से युक्त है, जो इस भोतिक अपरा प्रकृति के साधनों का विदोहन कर रहे है सारे प्राणियों का उद्धम इन दोनों शक्तियों में है इस जगत में जो कुछ भी भोतिक अथा आध्यात्मिक है उसके उत्पति तता प्रलय मुझे ही जानो ए धननजय मुझे श्रेष्ट कोई सत्य नहीं है जिस प्रकार मोती धागे में गुथे रहते हैं उसी प्रकार सब कुछ मुझे पर ही आश्रित है ए कुंति पुत्र मैं जल का स्वाध हूँ सूरे तता चंद्रमा का प्रकाश हूँ वैदिक मंत्रों में ओंकार हूँ आकाश में धनी हूँ तथा मनुष्य में सामर्थ हूँ मैं प्रत्वी की आद्य सुगंद और अग्मी की उश्मा हूँ मैं समस्त जीवों का जीवन तथा तपस्वियों का तप हूँ ए प्रता पुत्र यह जान लो कि मैं ही समस्त जीवों का आदी बीज हूँ बुद्धिमानों की बुद्धी तथा समस्त तेज़स्वी पुरुष्यों का तेज हूँ मैं बलवानों का कामनाओं तथा इच्छाओं से रहित बल हूँ ए भरत श्रेश रर्जुन मैं वह काम हूँ जो धर्म के विरुद्ध नहीं है तुम जान लो कि मेरी शक्ति द्वारा सारे गुण प्रकट होते हैं चाहे वे सतो गुण हो रजो गुण हो या तमो गुण हो एक प्रकार से मैं सब कुछ हूँ किन्तु हूँ सतंत्र मैं प्रकटी के गुणों के अधिन नहीं हूँ अपि तुवे मेरे अधिन है तीन गुणों सतो रजो तता तमों के द्वारा मोहगस के ये सारा संसार मुझ गुणातीत तता अविनाशी को नहीं जानता फकरती के तीन गुणों वाली इस मेरी दैवी शक्ती को पार कर पाना कठिन है किन्तु जो मेरे शर्णागत हो जाते हैं वे सरलता से इसे पार कर जाते हैं जो निपट मूर्ख हैं जो मनुश्यों में अधम हैं जिनका ज्यान माया द्वारा हर लिया गया है सथा जो असुरों की नास्तिक प्रकृति को धारण करने वाले हैं ऐसे दुष्ट मेरी शर्ण ग्रहन नहीं करते ए भरत श्रेष्ट चार प्रकार के पुन्यात्मा मेरी सेवा करते हैं आर्थ जिग्यातू सर्थार्थी सथा ज्यानी इनमें से जो परम ज्यानी हैं और शुद्ध भक्ति में लगा रहता है वह सर्वश्रिष्ट है क्योंकि मैं उसे अत्यंत प्रिय हूँ और वह मुझे प्रिय है निस्वंदे ये सब उलारचेता व्यक्ति हैं कि इन्तु यो मेरे ग्यान को प्राप्त है उसे मैं अपने ही समान मानता हूँ वह मेरी दिव्य सेवा में सत पर रहकर मुझे सरवोच उदेश्य को निष्टित रूप से प्राप्त करता है अनेक जन्म जन्मांतर के बाद जिते सचमुश ग्यान होता है वह मुझे को समस्त कारणों का कारण जानकर मेरी शरण में आता है ऐसा महात्मा अत्यंत दुरलब होता है जिनकी बुद्धी भोती की च्छाओं द्वारा मारी गई है वे देवताओं की शरण में जाते हैं और वे अपने अपने सभाव के अनुसार पूजा के विशेश विधी विधानों का पालन करते हैं मैं कत्तिक जीव के हदय में परमात्मा सुरूप इस्तिस हूँ जैसे ही कोई किसी देवता की पूजा करने की इच्छा करता है मैं उसकी शद्धा को इस्तिर करता हूँ जिससे वे उसी विशेश देवता की भक्ती कर सके ऐसी शद्धा से समन्वित कह देवता विशेश की पूजा करने का यत्न करता है और अपनी इच्छा की पूर्ती करता है कि इन्तु वास्त विप्टा तो यह है कि ये सारे लाव केवल मेरे द्वारा पदत है अल्प बुद्धी वाले विप्टी देवताओं की पूजा करते है और उन्हें प्राप्त होने वाले फल सिमित तथा शणिक होते है देवताओं की पूजा करने वाले देव लोग को जाते है इन्तु मेरे भक्त अंततह मेरे परंधाम को प्राप्त होते है गुद्धी ही इन मनुश्य मुझको ठीक से न जानने के कारण सोचते हैं कि मैं भगवान कृष्ण पहले मिलाकार था और अब मैंने इस तो रूप को धारण किया है वे अपने अपने ज्यान के कारण मेरी अविनाशी तथा सरवोच प्रकृती को नहीं जान पाते मैं मूर्खों तथा अलपग्जियों के लिए कभी भी प्रकट नहीं हूँ उनके लिए तो मैं अपने अंतरंगा शक्ति द्वारा आच्छादित रहता हूँ अतेवे ये नहीं जान पाते कि मैं अजन्मा तथा अबिनाशी हूँ ये अरजुन श्री भगवान होने के नाते मैं जो कुछ भूत काल में घटित हो चुका है जो वर्तमान में घटित हो रहा है और जो आगे होने वाला है वैस सब कुछ जानता हूँ मैं समस्त जीवों को भी जानता हूँ किन्तु मुझे कोई नहीं जानता ये भरतवन्शी ये शत्र विजेता समत्य जीव जन्म लेकर इच्छा तफ़ा गणा से उत्पन द्वन्दों से मुह ग्रस्त होकर मुह को प्राप्त होते हैं जिन मनुश्यों ने पूर्व जन्मों में तथा इस जन्म में पुर्ण्य कर्म किये और जिनके पाप कर्मों का पूर्ण्ट रूच्छे दन हो चुका है वे मुह के दन्दों से मुक्त हो जाते हैं और वे संकल्प पूर्वक्त मेरी सेवा में तथपर होते हैं जो जरात-था म्लत्यू से मुक्ती पानी के लिए यत्ना शील रहते हैं वे बुद्धिमान व्यक्ति मेरी भक्ति की शरण ग्रहन करते हैं वे वास्ताम में ब्रह्म हैं क्योंकि वे दिद्य कर्मों के विशय में पूरी तरह से जानते हैं जो मुझ परमेश्वर को मेरी पूर्ण चेतना में रहकर मुझे जगत का देवताओं का पता समस्त यद्य विजियों का नियामक जानते हैं वे अपनी मत्यू के समय भी मुझ भगवान को जान और समस्कते हैं